आज है 29 जनवरी, माघ मास के पवित्र महीने का पहला सोमवार। साथ ही साथ आज है माघ मास की चतुर्थी तिथि। देखिए, संकष्टी चतुर्थी है और ध्यान रखना आज की जो चतुर्थी है वो बहुत ही विशेषकर है। आज तिल चतुर्थी जिसे कहा जाता है, आज के दिन अगर आप तिल और गुड़ का दान करते हैं, तिल और गुड़ से उपाय करते हैं, तो आपकी सारी मनोकामना परिपूर्ण होती है। जिस प्रकार से हमने संक्रांति पर उपाय किए थे, तिल और गुड़ का दान किया था, उसी प्रकार से आज तिल और गुड़ का दान किया जाता है। और इसीलिए आज के इस पूरे वीडियो में हम चार विशेषकर उपाय के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा विशेषकर होने वाला है दो हरी इलायची वाला उपाय, जो कि बिल्कुल नया उपाय है, जो कि संकष्टी चतुर्थी यानी कि आज सोमवार के दिन ही आपको करना है, जो आपके जीवन की सारी समस्या संकटों को दूर करेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का Shivpuran Ke Upay में। देखिए, वैसे तो हर चतुर्थी तिथि खास होती है, हर महीने में जो दो चतुर्थी तिथि आती है, संकष्टी हो या विनायक हो, ये दोनों चतुर्थी तिथि भगवान गणेश को समर्पित होती है। लेकिन साल में चार सबसे ज्यादा विशेष चतुर्थी तिथि होती है, जिसके अंदर आज की जो चतुर्थी है, जो कि तिल चतुर्थी जिसे कहा जाता है, संकट चतुर्थी जिसे कहा जाता है, वो आज की चतुर्थी सबसे ज्यादा विशेष होती है। चार में से ये पहली जो चतुर्थी तिथि है ये विशेष होती है। देखिए देखिए आज के जो चारों उपाय हैं पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझ करके समझाने का प्रयास करेंगे। देखिए, एक एक करते हुए हम उपायों को समझेंगे। आज जैसा कि हमने आपको बताया कि तिल चतुर्थी तिथि है, तो उपायों को बिल्कुल ध्यान से समझना। तिल चतुर्थी तिथि है तो आज के दिन तिल के जो गुड़ के जो तिल के जो लड्डू आते हैं वो आज के दिन आपको गणेश जी के मंदिर में भेंट करके आना चाहिए। देखिए, अगर आप इस प्रकार से अर्पित करते हैं, चढ़ाते हैं, तो आपके घर में जो संतान है, आपके घर में जो बच्चे हैं, उनके जीवन में सुख समृद्धि बढ़ती है। आपके घर में धन का आगमन होता है और आपके घर में जो भी संकट होता है वो निश्चित तौर पर दूर होता है। तो पहली चीज तो ये हो गई। और तिल और गुड़ के लड्डू का दान भी आज के दिन आपको करना चाहिए। किसी भी गरीब को या किसी भी, मतलब आप चाहे तो किसी को भी एक तिल और गुड़ के लड्डू आज के दिन आप खिला सकते हैं। देखिए, दूसरा जो उपाय है वो भी विशेष कर है, तिल और गुड़ से ही करना है। आज है सोमवार का दिन, ठीक है, तिल और गुड़ आज के दिन आप क्या कर सकते हैं, एक रोटी लीजिए, बिना नमक की आटे की एक रोटी बनाइए, रोटी के अंदर गुड़ रखिए, तिल रखिए, काले तिल भी रख सकते हैं। आपको ये गुड़ और काले तिल के जो रोटी है ये आपको आज के दिन गौ माता को खिला करके आनी है, जिस प्रकार से हमने संक्रांति पर खिलाया था। लेकिन आज किसी भी रंग की गौ माता हो, कोई भी रंग की गौ माता हो, तो आप उनको खिला सकते हैं। सबसे पहले 33 कोटि देवी देवता को प्रणाम करना, गौ माता को प्रणाम करना और उसके बाद जीवन में तेज की वृद्धि हो, जीवन से संकट दूर हो जाए, जीवन में कष्ट जो है वो दूर हो जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए आज के दिन तिल चतुर्थी पर गणेश जी का नाम स्मरण करते हुए ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः या श्री गणेशाय नमः का जाप करते हुए आप गौ माता को आज के दिन ये रोटी खिला सकते हैं। तो ये भी बहुत ही विशेष कर उपाय है जो कि आज के दिन सुंदर से पवित्र दिन में आप ये कर सकते हैं। तिल और गुड़ के ही उपाय आज के दिन किए जाते हैं, सबसे ज्यादा प्रभावशाली वो ही होते हैं। अब हम बात करते हैं तीसरे विशेष उपाय की। देखिए, कहा जाता है कि भगवान गणेश को हरा रंग बहुत प्रिय है। चाहे हम हरे मूंग के दाने के उपाय करें, चाहे हम हरी इलायची के उपाय करें, हरा रंग भगवान को प्रिय है। और हरा रंग का जो संबंध होता है वो बुध ग्रह से होता है। तो हरा रंग जो है बुद्धि, ज्ञान, विवेक की प्राप्ति कराता है। अगर आपके जीवन में आपको ऐसा लगता है कि बुध ग्रह मजबूत नहीं है और बुध ग्रह को मजबूत होना चाहिए, देखो बुध ग्रह अगर मजबूत होगा तो आपके घर में बुद्धि से जुड़े कोई भी कार्य हैं, अगर आपको सफलता नहीं मिल पा रही है तो आपको बुध ग्रह को मजबूत करना बहुत जरूरी है। और बुध ग्रह मजबूत कब होंगे? जब आप गणेश जी की विशेष पूजा करेंगे, विशेषकर चतुर्थी के दिन, ठीक है। तो भगवान गणेश का जो विशेष उपाय है, जो कि आज के जो सबसे इंपॉर्टेंट उपाय जो हमने आपको बताया कि दो हरी इलायची से करना है, तो वो अब आपको बताने वाले हैं। देखो, संकष्टी चतुर्थी है, दो हरी इलायची लेना, ठीक है। हरी इलायची गणेश जी को प्रिय है, सोमवार का दिन है, तो आपको क्या करना है, दो हरी इलायची के साथ में एक गोल बाती का दीपक और एक तांबे के पात्र के अंदर जल। गोल बाती का जो दीपक होगा उसके अंदर आपको घी डालना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले एक दीपक, गोल बाती का दीपक, इसके अंदर आपको एक हरी इलायची डालना है और आपको ले जाना है इसके अंदर आप, अब आपको क्या करना है, आपको ले जाना है गणेश जी के मंदिर में और गणेश जी के मंदिर में इस दीपक का दान आपको करना है, इस दीपक को प्रज्वलित करना है और इस दीपक के अंदर ओम गण गणपति नमः का 11 बार जाप करते हुए या श्री गणेशाय नमः का भी आप जाप कर सकते हैं और ये आप गणेश जी को अर्पित करें, गणेश जी के दीपक में आप अर्पित करें। और गणेश जी इस प्रकार से अगर आप उपाय करते हैं तो बुद्धि ज्ञान विवेक की प्राप्ति आपके बच्चों को होती है, आपके बच्चों के जीवन के सारे विघ्न संकट स्वयं गणेश जी दूर करते हैं। ये उपाय बहुत ज्यादा विशेष है। दीपक आपने गणेश जी के मंदिर में दान कर दिया और अब तांबे के पात्र के अंदर जल है, उसके अंदर एक हरी इलायची है, ये जल लेकर के आपको आज के दिन भगवान शिव के मंदिर में जाना है, भगवान शिव के शिवलिंग के ऊपर अभिषेक करना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए। ये बहुत ही विशेष उपाय है। देखो, अगर आप ये उपाय चंद्रोदय के समय करना चाहते हैं तो आप चंद्रोदय के समय भी कर सकते हैं, या आप शाम को करना चाहते हैं और आपके यहाँ पर शिव जी का श्रृंगार हो जाता है, करने नहीं देते, तो देखो आप एक दीपक और लीजिए, तांबे का पात्र मत लेना, एक दीपक तो आपने गणेश जी के मंदिर में लगा दिया और एक दीपक एक और बनाना जिसके अंदर गोल बाती ही रहनी चाहिए और इसके अंदर भी आपको हरी इलायची डालना है और ये हरी इलायची वाला दीपक आपको शिव जी के मंदिर में आपको अर्पित करके आ जाना है। जल अर्पित करने नहीं देते तो फिर आपको ये उपाय करना है। आगे आपको बात समझ में। देखो वैसे तो आज का जो चंद्रोदय का समय रहने वाला है वो नौ बजकर दस मिनट पर रहने वाला है, तो नौ दस पर भी अगर आप ये उपाय करते हैं तो बहुत ही अच्छा और लाभकारी सिद्ध होगा। तो ये उपाय बुद्धि ज्ञान विवेक के लिए है। आपके घर के बच्चे बिल्कुल उनके ऊपर जो भी संकट आएगा वो निश्चित तौर पर दूर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं अंतिम उपाय की, चौथे उपाय की, जो कि बहुत ही ज़्यादा विशेष है। देखिए कहते हैं ना कि चतुर्थी तिथि पर आपको गेहूं के दाने के उपाय करने ही करने चाहिए, चाहे किसी भी वार पर पड़े, चाहे मंगलवार पर, सोमवार पर या रविवार पर, कभी भी पड़े, लेकिन आपको चतुर्थी तिथि पर गेहूं के दाने का उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि गेहूं के दाने आपके जीवन के सारे दुर्भाग्य को दूर कर देंगे। मात्र आपको पांच गेहूं के दाने लेना है। देखो ये उपाय आप सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। पांच गेहूं के दाने, विशेषकर माताएं करेंगी ये उपाय अपने बच्चों के लिए। हथेली पर पांच गेहूं के दाने रखना, ठीक है, गेहूं के दाने खंडित नहीं होने चाहिए। पांच गेहूं के दाने को, जो सूखे गेहूं के दाने हैं उन्हें आपको गीला कर लेना है, यानी कि आपको उसके ऊपर जो गेहूं के दाने के ऊपर आपको जल का छिड़काव करना है। आप आपके घर के मटके का जल लें और थोड़ा सा जल जो है वो पांचों गेहूं के दाने के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। अब ये उपाय अगर शाम के समय कर रहे हैं, चंद्रोदय के समय नौ बजकर दस मिनट का समय है रात्रि में, अगर उस समय करेंगे तो सबसे ज़्यादा विशेष होगा। उस समय अगर नहीं कर सकते तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सुबह से लेकर के शाम तक कर सकते हैं। पांचों गेहूं के दाने आपको आपके हथेली मर, हथेली पर रख करके आपको भगवान शिव के मंदिर की ओर चले जाना है। भगवान शिव की मंदिर में जैसे ही जाएंगे आप, भगवान के गर्भगृह के वहां पर जाएंगे, भगवान के ऊपर आपको क्या करना है, सबसे पहले ध्यान रखना, चार गेहूं के दाने आपको अलग कर लेना है और चार गेहूं के दाने अलग करके और एक गेहूं का दाना अलग रख लेना है। और चार गेहूं के दाने को ओम गण गणपते नमः का ग्यारह बार जाप करते हुए या श्री गणेशाय नमः का ग्यारह बार जाप करते हुए भगवान गणेश से प्रार्थना करते हुए कि हमारे बच्चों के ऊपर जो भी संकट है, विघ्न है, कष्ट है, परेशानी है, वो सब आप ही को दूर करना है। ऐसी मन में भाव रख करके चारों गेहूं के दाने आपको भगवान शिव के सीधे तरफ यानी कि गणेश जी के स्थान की तरफ, देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूं, इस स्थान पर आपको चार गेहूं के दाने आपको अर्पित कर देना है। आ गई आपको बात समझ में। अब आपके पास एक दाना है गेहूं का, वो वापस से हथेली पर रख करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ग्यारह बार जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। चार गेहूं के दाने आपने गणेश जी वाले स्थान पर अर्पित करे और एक गेहूं का दाना भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करा और ये सुंदर सा प्यारा सा कष्ट भय को दूर करने वाला विशेषकर चतुर्थी पर, संकष्टी चतुर्थी पर आपको ये उपाय करना है। आज की चतुर्थी विशेष है, तिल वाले उपाय न कर सको तो इलायची और साथ ही साथ जो गेहूं का दाने का उपाय बताया है वो आप कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी चीज समझ में ना आए तो एक बार कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर।